नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं my YouTube channel CAMS engineer में। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा M20 grade of concrete के बारे में। दोस्तों जब भी rcc मेंबर की कास्टिंग की जाती है तो उसमें हम M20 grade का कंक्रीट यूज करते हैं। अब M20 grade का कंक्रीट होता क्या है, इसका मिक्स कैसे बनाना है उसके बारे में आपको बताऊंगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं M20 grade में कितना रेशियो बनता है, इसमें कौन सा कौन चीज़ किस रेशियो में मिलती है वो मैं बताऊंगा। इसमें एक डेढ़ तीन का रेशियो हम लेते हैं। एक डेढ़ तीन का मतलब एक तगारी सीमेंट हो गया, डेढ़ तगारी इसमें रेत हो गई और तीन तगारी इसमें एग्रीगेट हो गया। इन तीनों को, इन तीनों के मिक्स को मिलाने के बाद में जो, अ, रेशियो बनता है वो हमारा M20 grade का रेशियो बन जाता है। तो इस प्रकार से जब किसी भी rcc मेंबर की हम कास्टिंग करते हैं तो M20 grade से नीचे का ग्रेड हमें यूज नहीं करना है। तो ये हो गया हमारा M20 grade.
जैसा कि दोस्तों मैंने बताया आपको M20 grade के बारे में, ये ग्रेड हमारा, अ, इंडियन स्टैंडर्ड यानी कि I S four five six two thousand के हिसाब से है। लेकिन दोस्तों कुछ केसों में देखा जाता है कि कंक्रीट को अधिक वर्केबल बनाने के लिए लोग इस रेशियो को फॉलो नहीं कर पाते हैं और इसका रिजल्ट होता यह है कि उनकी स्लैब या जो भी rcc मेंबर की कास्टिंग हो रही है वो फिर वीक बनती है, वो इतनी स्ट्रेंथ गेन नहीं कर पाती जितना उसको करना चाहिए था। तो दोस्तों rcc मेंबर की कास्टिंग से पहले अपने इंजीनियर से एक बार कंसल्ट जरूर करें।